अपर नगरी निकाय चुनाव को एंदिजार खत्म हो गया है राजी निर्वाचन अधिकारी ठाकुर राम सिन ने पत्रकारों से चरशा के दोरान बताया है कि आचार सहेता आच्छे लागू हो गई है नामांगन की प्रेक्रिया 30 नमंबर से शुरू होगी 9 दिसंबर को 3 बज़े तक नाम वाक्षी के बाद चुनाव कि 9 आवंटेट किया जाएंगे 21 दिसंबर को मतदान होंगे निर्वाचन की जो अधिशुचना होती है करेक्टर लोग जारी करते हैं हो जारी होगी 30 तारीक को ही आराशन की सुचना लगेगी शुचना पटनों पर जिलों में 30 तारीक होगी 30 तारीक होगी 30 तारीक को ही मादान क्वेंद्लों की सुची का प्रकासन होगा तरीक की तेन चीज़े 30 तारीक को होगी 30 आठ बजी की पांच बजे तक देट ऑप काउंटिंग चोबी दिसम्बर तो एक ट्रण में होगा इस वक्त हमारे साथ राज्य निर्वाचन आई तो ठाकुर राम सिंग जी हमारे साथ है उससे जानते हैं सर अधिस सुचना जाली कर दीगे है कब कब कर क्या प्लान है तेकर तीस तरीक को नामांकन देने की कारोई प्लान हो जाएगी चैथ को अंतिम किती है तीस तरीक को मद्दान होगा और 14 दिसमबर को मधघना तम्बन हो जाएगी और 14 दिसमबर को ग ärइअ पर्णाम सामने आ जाएंगे ईसा आइव कर प्रयायर से अशार सी ताहस से प्रभावी है या तीस के बाद होगा राज निवाजन आएव द्वारा निवाजन के वोशना करने के उपरान थी प्रिदेश में नगरी शेत्र में आजार सहीदा का प्रवाव हो गया है और अशार निवाजन शेत्र है एक सो एंक्या नगर पालकाए है इसमें नगर निगम नगर पालका है नगर पंचाते इनी शेत्रों में आजा सहीदा प्रवाव हो गया की जगह नहीं तो अब आपसे जाने चाहिए इसफ़ार बेलेट पेपर के चुना हो रहा है क्या कारण है और परदेश के लागू है। तो अभी आप सुओन हो इसके लिए टैयर है, आपने सुभा ठापोर राम सिंग को जिनका कहना इसाब है कि आज पे आचार सहीता नगरी छेत्रों में लागू हो गया जहां यहां पे तो तैस्यों का चेहान होना है तो इस तरह प्रदेश में अचासरीता लागू हो गया है राइपूर्ट से कैबरेमेंट के साथ सब्क्राइब राजपूर लिम्सरगार के आर्थिक निपियों और गेश की बदहाल